नमस्ते मित्रों, चलिए ले चलती हूँ आपको आपकी प्रिय लेखिका डॉ संगीता झा जी की रचना संसार में। और आज सुनिए सकारात्मकता से भरी ये प्यारी सी कहानी हमदम। स्टोरी लाइन ये है कि मालकिन दीपा और सहचरी सहायिका मीरा की बोरियत से भरती जा रही ज़िंदगी में तब अचानक आश्चर्य की एंट्री होती है जब उनके बगल वाले बंगले में चार महिलाएँ रहने आती हैं। हर दिन के साथ उन महिलाओं से जुड़ा कोई ना कोई राज बेपर्दा होता है और दीपा और मीरा का उनकी ओर आकर्षण बढ़ता जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी हमदम। अरे मी, ऊपर छत पर जाओ और जो भी सामान धूप में रखा है ले आओ। ये थी मेरी हेल्पर, दुख सुख की साथी मीरा, जो बरसों से साथ थी। मेरा घर उसका घर था और हमारे बीच सब कुछ साझा था। हम दोनों की एक ही दुनिया थी। जहाँ मेरे दोनों बेटे अमेरिका में जा बसे थे, वहीं उसकी दुनिया अंधेरी थी, यानी दुनिया की नज़रों में वो बांझ थी। उसके शराबी पति ने दूसरी शादी कर उसे छोड़ दिया था। मेरे बच्चों की नज़र में मैं एक जिद्दी माँ थी, जो अमेरिका में बसना नहीं चाहती थी और बच्चों की खुशी से ज़्यादा मुझे अपनी खुशियाँ प्यारी थीं। पता नहीं क्यों मुझे मेरे शहर की ये तंग गलियाँ और गॉसिप करते लोग ही बड़े भाते थे। हम दोनों की ज़िंदगी लगभग एक सी थी, केवल वर्ग का फ़र्क था जो मेरी ज़िंदगी में उसकी ज़रूरत ने पूरी तरह से मिटा दिया था। हम दोनों यानी मैं और मी दिवाली की सफाई कर रहे थे, साथ ही अपने दिमाग के जाले भी साफ़ कर रहे थे, जो लगभग नामुमकिन सा था। घर की पुरानी चीज़ें या तो फेंक रहे थे या उन्हें झाड़ कर छत पर धूप दिखा रहे थे। मेरे चिल्लाने पर मी ऊपर तो गई, पर नीचे आने का नाम ही नहीं ले रही थी। मैं भी मन ही मन सोच रही थी कि ऐसा क्या हो गया जो ये मैडम ऊपर अटकी तो पूरी तरह जा अटकी। थोड़ी देर बाद वो दौड़ी दौड़ी नीचे आई और मुझसे कहने लगी, दी, बाजू वाले बंगले में कोई आए हैं, बड़ा सामान उतर रहा है ट्रक से। इतना कहकर वो फिर दौड़कर ऊपर चली गई। वो मुझे दी कहकर पुकारती है, इसके दो मायने हैं, एक तो मेरा नाम दीपा का पहला अक्षर और दूसरा दीदी का पहला अक्षर। हम अपनी ज़िंदगी इस छोटे से शहर में भी अपनी तरह जीते हैं। हम दोनों के गुजारे लायक मेरे पास पैसा था और अमेरिका में डॉलर के धनी बेटे भी थे। क्या फ़र्क पड़ता था कि मैं मालकिन और वो नौकरानी, या कहिए अब मेरी वो लाइफ लाइन बन चुकी थी। दोनों मिलकर खाना बनाते, खाते, गाना गाते, नाचते और घर पर ही ओटीटी पर सारे सीरीज़ और मूवी देखते।
पढ़ने की और अपने को ज़माने की दौड़ में बराबर करने की कोई उम्र नहीं होती। ये सब मैंने मीरा को देखकर जाना, जिसे ठीक से हिंदी बोलना भी नहीं आता था। अब मेरे साथ बैठ न केवल काइट रनर नॉवेल पर अपनी टिप्पणी देती है, बल्कि धड़ल्ले से अंग्रेजी में गालियाँ भी देने लगी थी। प्री दिवाली पीरियड चल रहा था, इससे हम दोनों कभी सामान जमाने तो कभी पुराने सामान को छत पर सुखाने में व्यस्त थे। समय बहुत कम था और ये मैडम छत पर ही जाकर अटक गई थी। ऐसे समय में मेरे अंदर की मालकिन जाग जाती थी और मुझे लगता कि ये मेरी बात सुन ही नहीं रही है। काम की व्यस्तता इतनी थी कि मुझे बगल में क्या हो रहा है इसमें भी कोई दिलचस्पी नहीं थी और ये मैडम अपना पागलपन छोड़ ही नहीं रही थी। खैर, उम्र का अंतर भी था, मैं साठ और वो चालीस। जब बड़े देर तक वो नीचे नहीं आई तो मैं ही ऊपर पहुंच गई। बरसों से बंद पड़ी बाजू वाली हवेली के बाहर पांच ट्रक खड़े थे और चार मैडम सामान उतरवा रही थीं। सभी बड़ी मॉडर्न सी थीं। एक को छोड़कर तीनों ने पैंट शर्ट पहन रखी थी, उस अकेली ने फ्रॉक पहन रखी थी। सबकी भवें तराशी हुई, आंखों में आई मेकअप और होंठों पर लाली थी। उम्र सबकी चालीस से साठ के बीच थी। साथ में कोई मर्द नहीं दिखा। मैंने मी यानी मीरा को जोर से चिमटा और कहा, चलो नीचे मैडम, पूरा दिन पड़ा है आपकी जासूसी के लिए, क्यों परेशान कर रही हो खुद को? पांच ट्रक में सामान है तो जल्दी तो जाएंगी नहीं, बहुत समय मिलेगा जासूसी के लिए। उनके खानदान, पूर्वज और हर तिलस्मी रहस्य से तुम पर्दा उठाने में कामयाब हो जाओगी। अभी तो बहुत काम पड़े हैं मी, साथ चलो। उस दिन की हमारी तहकीकात तो वहीं ख़त्म हो गई, लेकिन पूरे समय सामान खिसकाने और ठोंकने की आवाज़ें आती रहीं। अच्छे पड़ोसी की भूमिका निभाते हुए ड्राइवर राजेश के हाथों पूरी सब्जी और साफ पानी भिजवाया। दो बार गरम गरम चाय और बिस्कुट भी भिजवाया। मी तो वहाँ खुद जाने के लिए मचल रही थी, लेकिन मैंने ही उसे रोक लिया। घर पर इतना काम जो था। ड्राइवर मी को बता रहा था कि वहाँ कोई पुरुष था ही नहीं, वही चारों मिलकर सामान सरका रही थीं और दीवारों में कीलें भी ठोंक रही थीं। मी ने उसकी चुटकी भी ली, तुम ही बन जाते उनके मर्द, करवा देते मदद। राजेश ने कहा, अरे देखा नहीं है ना तुमने, इसी से ऐसा कह रही हो। बाप रे, चारों की चारों इतनी हट्टी कट्टी हैं, मेरे जैसे चार को एक साथ पटक दें, नहीं तो जाओ आजमा के देख लो। मैं तो कुछ घर के कामों में तो कुछ बेटों से वीडियो कॉल में इतनी व्यस्त थी कि सिर्फ इन दोनों की बातें ही सुन रही थी, लेकिन उनके घर से काफ़ी आवाज़ें आती रहती थीं। करीब पाँच दिन तक तो ट्रक ही आते रहे। मेरी पूरी सफाई धनतेरस के एक दिन पहले ही ख़त्म हुई। धनतेरस की शाम जब छत पर पहुंची तो पाया कि बाजू वाली मनहूस कोठी पूरी तरह जगमग कर रही थी और खूब गाना बजाना चल रहा था। मेरे पास समय कम था, इससे ज़्यादा पता लगाने का ना समय था ना जिज्ञासा। सोचा दिवाली के बाद सारी तहकीकात करूंगी।
दिवाली में भी खूब फटाकों का शोर बगल से आता रहा। ड्राइवर और मी ने भी उनके घर जाकर दिवाली मनाई। मैं ही सकुचाती रही। भले मीरा और राजेश को घर के ही सदस्य के रूप में रखा था, लेकिन हमारा रिश्ता घर तक ही सीमित था। बाहर तो मैं उनके साथ मालकिन ही थी। लोक लाज भी तो कोई चीज़ होती है। उनके साथ दौड़ दौड़ कर तो मैं अपनी जिज्ञासा शांत नहीं कर सकती थी। दिवाली बीत गई, पर मेरे काम खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे थे। रोज़ मी और राजेश नई नई खबरें देते थे, जो पड़ोसी घर की ही रहती थीं। कहाँ सालों की मनहूसियत और अब चौबीस घंटे की चहल पहल। त्यौहार सारे बीत गए और दिसंबर का महीना भी आ गया। अब मुझे भी थोड़ी बोरियत होने लगी थी। सोचा थोड़ा पड़ोस में जान पहचान बढ़ाई जाए। एक दिन मुझे सारी रात जागना पड़ा। पड़ोस से हथौड़े की आवाज़ें जो आ रही थीं। सोचा सुबह होते ही विनती करूंगी कि रात को इस तरह के काम ना करें। मैं पहुंचती इसके पहले चार देवियां मेरे द्वार पर हाजिर थीं और ढेर सारे सामान के साथ, जिसमें मेरा सारा बचपन समाया हुआ था। उनके साथ था नसीम, चाची के हाथ से बने जैसा अंडे का हलवा, अम्मा की सुगंध वाली गुजिया और मेरे बचपन की दोस्त एंड्रिया के यहाँ बनने वाले छोटे छोटे पैन केक, साथ ही गुरुद्वारे में बंटने वाले वाहे गुरु का प्रसाद। मैं कुछ बोल पाती उसके पहले चारों ने हाथ जोड़कर कहा, दी हम शर्मिंदा हैं कल रात के लिए। आप तो जानती हैं कि प्लम्बर मिलना कितना मुश्किल है। बड़ी मुश्किल से कल रात सारे नल ठीक करवाए। सॉरी, आपको पहले बताना भूल गए थे। ये घर शायद सालों बंद था, इससे बहुत सारा इलेक्ट्रिकल और प्लम्बिंग वर्क करवाना पड़ा। Sorry sorry. उनकी बातों में इतना अपनापन था कि मैं रात की तकलीफ़ लगभग भूल गई। थोड़ी सी जो जानकारी मिली कि वे चार सहेलियां हरमीत, उमा, उज़मा और मेरी एक साथ रहती हैं और उनका एक एनजीओ है जिसका नाम उन्होंने खुद के नाम पर हम यानी एच यू यू एम रखा है। हरमीत उनकी लीडर है और ये लोग अंडर प्रिविलेज्ड औरतों के लिए सब कुछ करते हैं, यानी एजुकेशन, पारिवारिक अत्याचार से मुक्ति और एम्प्लॉयमेंट, सारा कुछ करती हैं। अपने काम उसके रिजल्ट से ये लोग बहुत खुश हैं। उनके पास 500 से भी ज़्यादा औरतें काम करती थीं। ठीक बांग्लादेश के बैंक के प्रयोग की तरह हर स्त्री की इस एनजीओ में भागीदारी थी। वहाँ पढ़ने आने वाली स्त्रियाँ ही बाद में टीचर बन जाती, सिलाई सीखने वाली बाद में ट्रेनर। खुद मिलाकर ज़्यादा मुनाफा नहीं, करीब करीब 300 परिवार इन चारों पर निर्भर थे। उन चारों की अलग अलग दास्तान थी जिसकी वजह से ही आपस में जुड़े। सभी ने परिस्थितियों के आगे घुटने टेकने से ज़्यादा लड़कर आगे बढ़ने का रास्ता अपनाया।
हरमीत एक अच्छे परिवार से थी। उसने दिल्ली विश्वविद्यालय से इकोनॉमिक्स में बीए किया। पोस्ट ग्रेजुएशन के दौरान वो एक जागीरदार परिवार के लड़के गुलशन से मिली, जो हरियाणा का जाट था। कॉफ़ी हाउस, बड़े बड़े डिस्कशन और घंटों हाथ पकड़ कॉलेज की कैंटीन में बैठने के बाद कब वो उसकी दुम हिलाने वाली पप्पी बन गई, उसे खुद ही पता नहीं चला। जब हरमीत पोस्ट ग्रेजुएशन छोड़कर एक प्राइवेट कॉलेज में इकोनॉमिक्स की ट्यूटर बन गई और बड़े घर का लड़का गुलशन पहाड़गंज की बरसाती में फ्रस्ट्रेटेड यूथ, आपस में इतने झगड़े होने लगे कि गुलशन उसे छोड़ अपनी बड़ी हवेली में चला गया। ना उसने हरमीत की कभी खबर ली और हरमीत के आत्मसम्मान ने कभी उन्हें गुलशन के पास जाने दिया। उनके अंदर की इस चोट ने उन्हें ज़िंदगी में कुछ कर गुजरने के लिए प्रेरित किया, जिसका रिज़ल्ट हरमीत, उमा, उज़मा और मेरी का साथ था। उमा भी करीब करीब उसकी ही तरह सास और पति के जुल्मों का शिकार एक बेबस स्त्री थी। एक दिन उन जुल्मों से तंग होकर घर छोड़कर निकल गई और वो तो उमा की किस्मत थी कि वो उसी दिन हरमीत से मिली तो जीवन की राह ही बदल गई। उनमें जो तीसरे नंबर की उज़मा, उसे देखकर कुछ याद सा आ गया। हमारे ही मोहल्ले में करीब बीस साल पहले एक मुसलमान परिवार रहा करता था, जिसके मुखिया थे मोहम्मद करीमुल्लाह खान। उन्हें सब खान चाचा के नाम से पुकारा करते थे। खान चाचा की तीसरे नंबर की बेटी उनकी शान थी उज़मा खान, जो स्कूल में खेल कूद में अव्वल नंबर थी। बाद में पता चला कि खान चाचा ने अपनी लाडली बेटी का रिश्तेदारों के बहकावे में आकर एक अमीर अधेड़ से निकाह पड़वा दिया। शादी के दूसरे दिन ही अपने जूडो कराटों का कमाल दिखा उज़मा पति का घर छोड़कर आ गई। लोगों के तानों से बचने के लिए खान चाचा अपना खुद का घर आनन फानन में बेचकर कहीं चले गए। उस घटना के दो साल बाद ही कॉलोनी में एक हाई एंड मसाज पार्लर खुला, जिसकी मालकिन इंग्लिश में बातें करती थी। पूरे मोहल्ले में उस पार्लर की चर्चा थी। मैं और मी भी वहाँ मसाज कराने गए। ये उन दिनों की बात थी जब सौ रुपये में ही अच्छी से अच्छी मसाज वाली घर पर अच्छी मालिश करके चली जाती थी। वहाँ हज़ार रुपये सुन मी तो चिल्लाने लगी। वहाँ प्यारी सी सर पर हेडफोन लगाए उज़मा को मालकिन के रूप में देखकर बड़ा अच्छा लगा। मुझे देखकर बड़ी खुश हुई। वेलकम भाभी, कैसी हैं? मैंने पूछा, तुम कैसी हो? उठा के मारकर हंसने लगी। कैसी दिख रही हूँ? बहुत खुश हूँ, बिल्कुल खुश, अपनी मर्ज़ी की मालकिन। मुझ पर फिर से उसने नज़र डाली और एक विषाद की रेखा उसके माथे पर उभरी और धीमी आवाज़ में उसने कहा, आप भी असमंजस में होंगी कि मैं और मसाज पार्लर? लेकिन शायद एक उभरती प्रतिभाशाली एथलीट का हमारे देश में ऐसे ही मर्डर होता है। मैं अपनी किस्मत को ही दोष देती हूँ। वो अब्बा ही थे जो मुझे मेरे पैशन को जीने के लिए प्रेरित करते थे, मेरे हर मुकाबले में मेरे साथ रहते थे। एक बार खेल के मैदान में मुकाबले के बाद मुझे एक लड़के के साथ कोल्ड ड्रिंक पीते क्या देख लिया, खुद के अंदर एक जालिम बाप पैदा कर लिया।
मैं लाख सफाई देती रही, लेकिन उनके अंदर का प्यारा बाप तो मर चुका था। तीसरे ही दिन मेरा निकाह उनके ही हम उम्र के साथ पढ़वा दिया। निकाह के दूसरे दिन मैंने अपने जूडो कराटो वाले दांव जो अब्बू ने ही सिखाए थे, आजमा कर उस घर से हमेशा के लिए विदा ले ली। अपने उसी दोस्त की मदद से ये पार्लर खोला और अपने स्कूल में लड़कियों को खेल भी सिखाती हूँ। मैं उसकी सारी बातें सुनती जा रही थी और मन ही मन उसके हौसले की दाद भी दे रही थी। उसने बताया, उसके पार्लर में काम करने वाली सारी लड़कियाँ ठीक उसकी तरह किस्मत की मारी हुई हैं, जिससे वो आर्थिक मदद के अलावा ज़िंदगी से लड़ने का हौसला भी देती है। थोड़े दिनों बाद पता चला कि उसके सो कॉल्ड पति पॉलिटिकली स्ट्रांग बैकग्राउंड रखते थे। उन्होंने गुंडे भिजवा कर वो पार्लर ही बंद करवा दिया। आज सालों बाद उज़मा यहाँ दिखी। ना उसने, ना मैंने अपनी पुरानी पहचान का जिक्र किया। दोनों ने ही चुप्पी साध ली। इसी तरह मेरी भी अपने पति की एडल्ट्री का शिकार थी। कुल मिलाकर चारों सहेलियां अपने आसपास कुछ बदलाव लाना चाहती थीं। अपनी अपनी धार्मिक पहचान उन्होंने बाकी रखी थी, जिसका सबूत दिवाली, क्रिसमस, संक्रांति और मिलाद उन्नबी का उनके घर सेलिब्रेशन था। चारों अपने अपने ईश्वर पर बड़ी आस्था रखते थे। उसके बाद मेरा और मी का वहाँ आना जाना लगा रहता। मुझे भी अपने हुनर यानी कुकिंग के कुछ टिप्स वहाँ आने वाली महिलाओं को सिखाकर बहुत आनंद आता था। कभी वहाँ हम सब मिलकर डांस तो कभी अंताक्षरी खेलते। मेरी और मी की ज़िंदगी पूरी तरह से बदल गई थी। मैं स्कूल में बैडमिंटन चैंपियन थी, जो लगभग भूल ही गई थी। मैंने जहाँ छोटी लड़कियों को बैडमिंटन सिखाना शुरू किया, वहीं मी कबड्डी सिखा रही थी। बच्चे जब भी कॉल करते, मैं या तो थक के चूर रहती या बिज़ी। तभी मैंने एक निर्णय लिया कि मेरे घर और पैसों की बच्चों को कोई ज़रूरत नहीं है और ना ही वो लोग इंडिया वापस आने वाले हैं, तो क्यों ना अपने जीवन को सार्थक बनाया जाए। मैंने हम ग्रुप के साथ खुद और मीरा को भी जोड़ने का प्रस्ताव रखा, जो उन्होंने खुशी खुशी मान लिया और वो ग्रुप HUUM यानी हम से दीपा और मीरा के जुड़ जाने से हमदम बन गया। यहाँ द यानी दीपा का द था और आखिरी म यानी मीरा का। दोनों घरों के बीच की दीवार तोड़कर एक बड़ा सा आशियाना बना दिया गया और बाहर बड़ा सा एक बोर्ड हमदम का लगा दिया गया। ये थी आज की कहानी दोस्तों, जिसकी लेखिका थी डॉ संगीता झा। आशा करती हूँ कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो।